बिस्मिल्लाहि राह्मानियुर्खेम अस्सलाम उलैकूम मेरे प्यारे वेवस अश्दार कुकी में आपका कुश्च आमदीद आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर ये तो पहले हमें कराही ले लेनी है उसमें हमने तेल को गरम करके उसमें प्यास डाब देनी है तो हमारे प्यास अब तकरीबन ब्राउन हो चुके हैं अब हमने इसमें टमाटर डाल देने हैं टमाटर और प्यास को अच्छी तरह से हिलाकर मिक्स कर लें और इनको थोड़ी देर तक के लिए भूने इसको थोड़ी देर तक पकाने के बाद अब हमने इसमें अपने घरेलू मिसाल अजाद शामल कर देने हैं जो के ओपर सक्रीन पर भी मैंशन है मैंने एक चाय का चमच चुखमच पाउडर नमक हस पे जरूरत आधा चाय का चमच हल्डी पाउडर और आधा चाय का चमच जीरा भी शामल किया है हमने इन तमाम मिसालों को मिक्स कर देना है हमने दिरमाणी आँच पर इसको अच्छी तरह से पकाना है अब हम अपने में इंग्रीडियन्स की तरफ चलते हैं जो के आलो और मटर है आपने आलो और मटर को अच्छी तरह से धो कर इन में शामल कर देना है आलो मटर की सब्जी एक आम और साधर सी पाकिस्तानी खुराख है इसका हम मुट्रियस तरीकों से भी बना सकते हैं हमने पहले मटर गोश्ट की रस्पी की तर्कीप भी आपके साथ शेयर की थी इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है अगर आपको पसंद आए तो आप लाजमी जाकर वो वीडियो देखें और रस्पी को दरूर ट्राइ कीजिएगा हमने आलो मटर को अच्छी तरह से दर्मयानी आंच पर पकाना है ताके हमारे मटर और आलो सौफ्ट हो जाएं मैंने अपनी सब्जी को घर में मजूद मिशाल अजास से ही त्यार किया है ठीक है आलो मटर की इस सब्जी को हम सादा रुजाना की खाने के हिस्थे के तोर पर भी अपनी फैमिली मुंबिस को पेश कर सकते हैं ठीक है आपने हमारी खुबसूरत प्यारी छोटी से मुर्गयां को लादमी मिस किया होगा अलहम्दोलिल्ला ये भी खुश और ठीक ठाक है और हम भी अपने देखने वाले इंशायकीन से बहुत खुश है जी तो ये भी अपना खाना खा रही है अब हम अपनी खाने की तरकीद की तरफ चलते हैं हमने इन में पानी डाल देना है और इनको अच्छी तरह से दर्माइन आंच पर भूनना है पानी मैंने सिर्फ एक या दो कप डाले हैं जी तो मेरी मुर्गयों के दर्माइन स्टेरिंग कंटेस्ट चल रहा है जी तो ये थोड़ी से उदास रहती है क्योंके इनका तीसरा क्राइम पार्टनर बच्चों को निकालने के लिए अंडों पर बैठी हुई है हम अपनी रेस्पी की तरफ चलते हैं हमने आलू और मट्रों को अच्छी तरह से भून लिया है और ये तक्रीबन पक चुके है अगर आपको रेस्पी पसंद आई है तो लाव मी इस रेस्पी को ट्राइ कीजिएगा और ओनेस्ट रिवीज शेयर कीजिएगा अब हमने इसमें एक बटा दो चाय का चमच गरम इस साला और कसूरी मेथी डाल दी है और इसको ढख देंगे आपने इसको दिरमियानी से तेज आँच पर अच्छी तरह से पकने देना है हम इस आलू मटर की सबजी को आम की चटनी के साथ भी ट्राइ कर सकते हैं और गरम गरम रोटी के साथ तनावल कर सकते हैं इसके लावा हम चावलों के उपर भी इसको डाल कर खा सकते हैं यह जाइका और सिहत के लिहाज से बहुती मुफीद सबसी है आप जरूर इसको ट्राइ कीजिएगा जी तो हमारे आलू और मटर की प्यारी सी रस्पी त्यार हो चुकी है हम इसको डिश ओट करेंगे और सेर्फ करेंगे हमारे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा खुशियां बांटें और खुश रहें इंशाला हमारी अगली वीडियो में मलाकात होगी तब तक के लिए इजाज़त दें खुदा हाफिज फी अमानिल्ह